जिन्होंने अनुभव नहीं किया है कि भारत आज से 20 साल पहले कहाँ था, वो सुनते हैं कि नेता आके कहते हैं उनको, देखिए कोई सरकार आ जाए कोई फर्क नहीं पड़ेगा, भारत तो बढ़ता रहेगा, लगातार बढ़ता रहेगा। इसको आप कैसे इसको एक्सप्रेस करना चाहेंगे कि जो फीलिंग है कि कोई भी सरकार आ जाए कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला?
पहले मैं
जी।
एक जनरल वे में बताता हूँ। देखिए, जब हमारा देश आज़ाद हुआ तब दुनिया की economy में हम नंबर छः पर थे। भारत का स्थान छः पर था। हमारे इन महानुभावों ने सरकार ऐसी चलाई, सब बड़े बड़े महान विद्वान लोगों ने, कि हम ग्यारह नंबर पर पहुंच गए। दस साल में हमारे एक के बाद एक सुविचारित कदम, आज हम ग्यारह नंबर से पाँच नंबर पर आ गए। अब कुछ लोग कहते हैं अरे भाई ये तो नेचुरल होने वाला है, अब छः से ग्यारह हुआ वो क्या था भाई?
होने वाला है।
अगर नेचुरल होना था तो छः से पाँच होना चाहिए था, चार होना चाहिए था। ग्यारह हुआ मतलब तुमने कुछ उल्टा किया। अब हम देखिए 2014 में Congress ने एक अनाउंसमेंट किया था, उन्होंने कहा था 2043 हम भारत को दुनिया की तीसरे नंबर की अर्थव्यवस्था बनाएंगे। ये उन्होंने 2043 कहा था। हमारी सरकार तीसरी पारी में तीसरे नंबर की economy बनाने का लक्ष्य रख करके चल रही है। मतलब Congress के हिसाब से पंद्रह साल पहले मेरा, एक तो मैंने प्रीपोन कर दिया और का, मतलब उसके लिए मुझे मेहनत लगती है। अगर Congress की स्पीड से चलते तो मुझे लगता है कि ये तीसरे नंबर की economy आते आते हो सकता है अर्नब का पोता शायद उसको पता समाचार मिलते कि हाँ तीसरे नंबर पहुंचे, ये हाल हो जाता। दो दो तीन तीन पीढ़ी बीत जाती जी। और हम इतना, तो देश का नौजवान उसको पुराना पता नहीं है, लेकिन देश के नौजवान को दुनिया का पता है।